ठीक। नमस्कार दोस्तों, जीएस स्पेशल सीरीज में आज हम बात करेंगे Nuclear Disarmament की, क्योंकि रशिया यूक्रेन क्राइसिस में जिस तरह से परमाणु हमले की धमकियाँ दी जा रही हैं, कहीं ना कहीं ये बात फिर से उठ के आ गई है कि क्या जो ये न्यूक्लियर सशक्त देश हैं ये पूरे विश्व के लिए एक खतरा नहीं है, या क्या कारण है कि हम अभी तक 1960-70 के दशक में होने वाली बातों को अभी तक अमल में नहीं ला पाए हैं। तो इसके बारे में हम आज जानने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कितनी संधियाँ हुई हैं इस चीज़ में और क्या-क्या हम और जान सकते हैं। तो आज हम स्लाइड में क्या-क्या बात करेंगे इसके लिए हम देख लेते हैं इसमें क्या-क्या अध्ययन करने वाले हैं। तो पहला है, हम परिभाषा के बारे में बात करेंगे कि आखिरकार Nuclear Disarmament है क्या। उसके बाद हम बात करेंगे NPT की, उसके बाद बात करेंगे CTBT की, उसके बाद बात करेंगे MTCR की, और लास्ट में हम बात करेंगे NSG की। ये क्या होते हैं, इनका फुल फॉर्म क्या होता है, हम हर इससे एक टॉपिक को उठाएँगे एक एक करके और उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम पहले डेफिनेशन से और देखते हैं कि इसकी डेफिनेशन क्या होती है, और उस डेफिनेशन के बाद आगे हम बढ़ेंगे और इन संधियों के बारे में पढ़ने की कोशिश करेंगे। चलिए, पहला है हमारा कि परमाणु निरस्त्रीकरण होता क्या है। तो परमाणु निरस्त्रीकरण का या फिर Nuclear Disarmament का सिंपल सा मतलब यह है कि आपके अपने पास से न्यूक्लियर हथियारों को कम करने की, कम करने का प्रोसेस या उनको अपने पास से खत्म करने का, हटाने का जो प्रोसेस होता है उसको Nuclear Disarmament बोला जाता है। जिस तरह से एक तरह से इसको ये भी बोल सकते हैं कि जो डीन्यूक्लियराइजेशन है, हालाँकि disarmament और डीन्यूक्लियराइजेशन में एक फर्क है। डीन्यूक्लियराइजेशन का मतलब है कि आप किसी भी तरह की न्यूक्लियर शक्ति का यूज नहीं करेंगे, और disarmament जो होता है उसका मतलब होता है कि आप अपनी शक्तियों को कम करते करते सिर्फ उसका सिविल यूज करेंगे या कोशिश करेंगे कि उसको आप मुक्त कर सके, दुनिया को न्यूक्लियर हथियारों से मुक्त, परमाणु हथियारों से मुक्त किया जा सके। तो अब हम बात करते हैं इससे रिलेटेड कुछ संधियों की, और उन संधियों के बारे में जानते हुए हम कोशिश करेंगे कि आखिर भारत का इसमें रोल क्या है और सारे देशों का इसमें रोल क्या है। तो सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो अप्रसार संधि की बात करेंगे, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी की। ये एक मल्टीलेटरल ट्रीटी, मल्टीलेटरल ट्रीटी थी और बहुपक्षीय संधि होने के साथ साथ इसमें जो तीन इसके गोल थे वो थे, पहला था अप्रसार, दूसरा था निरस्त्रीकरण और तीसरा था परमाणु ऊर्जा का शांतिपूर्ण उपयोग। यानी इन तीन उद्देश्यों के साथ इस संधि का निर्माण किया गया था। सन 1968 में इस पे हस्ताक्षर किए गए और सन 1970 में इसको लागू किया गया। हालाँकि इस पर भारत ने अभी तक साइन नहीं किए हैं, उसके और कारण हैं, हम उसके बारे में हम बात करेंगे। और उसका कारण सबसे बड़ा यह है कि भारत ये कहता है कि जो ये संधि अप्रसार संधि थी, इसके अंतर्गत जो ये नियम लगाए गए कि जिन देशों के पास इस डेट से पहले परमाणु हथियार थे वो परमाणु हथियार रख सकते हैं और उसके बाद वाले नहीं रख सकते। तो भारत का पक्ष ये रहा है कि इस तरह की संधि पर हम साइन नहीं करेंगे जिसमें किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन हुआ हो। तो अल्टीमेटली NPT का भारत हस्ताक्षर करता नहीं है। आगे हम बात करें और देखें कि अगला कौन सा ट्रीटी है, तो अगली हमारी है व्यापक परीक्षण प्रतिबंध संधि। तो व्यापक परीक्षण प्रतिबंध संधि जो है हमारी 1996 में हस्ताक्षरित की गई थी और अब तक जो है करीब करीब देश इसको इसको हस्ताक्षरित कर चुके हैं, लेकिन कुछ देशों के हस्ताक्षर ना करने की वजह से यह अभी तक लागू नहीं हो पाई है, एनफोर्स नहीं हो पाई है। इसके अंदर यह नियम लगाए गए या कानून लगाए गए कि जो व्यापक परीक्षण प्रतिबंध संधि है, इसके अंतर्गत हम अब किसी भी तरह का न्यूक्लियर टेस्ट नहीं कर पाएंगे। और इसी बैन के तहत भारत ने जब पोखरण में हम पोखरण में अपना परमाणु टेस्ट किया तो उस पर काफ़ी तरह के सैंक्शंस लगे थे और बैन भी लगाए गए थे। तो उसका मतलब यही था कि हम किसी भी तरह का टेस्ट अब नहीं करेंगे और कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी के अंतर्गत ये कहा गया कि हम टेस्ट को अब किसी भी तरह के न्यूक्लियर टेस्ट को अब करने की मनाही होगी किसी भी देश में। और इसी के तहत कई देशों पर कार्यवाहियाँ भी शुरुआत में हुई थी। तो सन उन्नीस सौ छियानवे में इस पर हस्ताक्षर हुए और लगभग एक सौ पचासी देश इसको हस्ताक्षर कर चुके हैं, एक सौ सत्तर देश इसकी पुष्टि भी कर चुके हैं, रेटिफाई भी कर चुके हैं अपनी संसद से। लेकिन इसमें चीन, Bharat, Pakistan, North Korea, Israel, Iran, Egypt और अमेरिका जैसे देशों ने अभी तक ना साइन किया है ना रेटिफाई किया है, इस वजह से ये अभी तक एनफोर्स में नहीं आ पाई है। इसको भी भारत नेग्लेक्ट करता है और कहता है कि इसमें भी वही सेम कंडीशन है कि ये एक डिस्क्रिमिनेटरी है, जिनके पास जिनके पास हथियार हैं पहले से उनके लिए कोई भी प्रोसीजर नहीं रखता है, लेकिन जिनके पास नहीं है उनको बैन लगाता है। और ये कहता है कि भारत ये कहता है कि अगर हम अपनी सुरक्षा के लिए उत्तरदायी नहीं होंगे तो हमारी सुरक्षा के लिए उत्तरदायी कौन होगा। तो इस तरह के पक्ष रखकर भारत NPT और सीबीटी का CTBT का विरोध अक्सर करता रहा है। देख सकते हैं आप कितना भयानक सा एक गुबार उठता है धुएं का जब किसी तरह का परमाणु बम गिरता है। तो कहीं ना कहीं भारत चाहता है कि अगर हम परमाणु, परमाणु बम, बमों का अप्रसार करना चाहते हैं तो पूर्णतया करना पड़ेगा, हर एक देश को इसकी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, सिर्फ उन देशों की जिम्मेदारी नहीं है जिनके पास ये नहीं है। ठीक है, उन देशों की भी जिम्मेदारी है असल में कि जिन्होंने इसको 1960 के दशक से पहले भी बनाया था और हिरोशिमा नागासाकी में जो तबाही मचाई थी उसकी वजह से। अगली हम बात करें मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजाइम, तो एक तरह से ये 35 सदस्यों का एक बहुपक्षीय सर्वसम्मति आधारित समूह है। इसके अंतर्गत क्या है कि जो भी ज-, अ, कह सकते हैं कि वेपन्स होते हैं, जो वेपन्स ऐसे होते हैं जो मास डिस्ट्रक्शन के वेपन हैं। डब्ल्यूएमडी का मतलब है वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। इसमें बायोलॉजिकल वेपन्स हो सकते हैं, केमिकल वेपन्स हो सकते हैं। तो इस तरह की वेपन्स को, टेक्नोलॉजी को एक्सपोर्ट करने पर रोक लगाता है। साथ ही साथ ये देखता है कि जो मिसाइल टेक्नोलॉजी बन रही है वो किस प्रयोग के लिए बन रही है और उसका क्या काम होगा। ये कोई लीगली बाइंडिंग ट्रीटी नहीं है, तो MTCR रिजाइम में कोई भी लीगली बाइंडिंग सोल्यूशन नहीं है, यानी कि इसके लिए कोई भी किसी भी तरीके की वैधानिक संस्था नहीं बनाई गई है। ये सिर्फ एक वॉलेंट्री एक्शन के लिए बनाई गई थी। इसमें एक तरह से कह सकते हैं आप प्रतिबद्ध हैं अप्रसार के लिए और रासायनिक और जैविक हथियारों के रोकथाम के लिए। उन्नीस सौ सत्तासी में जी सेवन के देशों द्वारा इसका निर्माण हुआ था और तब से अभी भी इसका चल रहा है। भारत इसका जो है हस्ताक्षर कर इसका, इसका मेंबर हो गया है और इसका मेंबर होने के साथ साथ अब भारत को नई टेक्नोलॉजीज का भी आ, उस पर भारत जा सकता है और उनको यूज करके अपने यहाँ पर न्यूक्लियर यूजेस को सिविल में प्रयोग कर सकता है। भारत का यह भी मत रहा है कि जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है उसके लिए हमारे यहाँ के परमाणु संयंत्र खुले हैं, वो कभी भी आकर वहाँ पर जांच कर सकते हैं और वो उसके मापदंडों को, मानदंडों को पूरी तरीके से मानता है। तो ये हमारा MTCR control regime के अंतर्गत था। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ब्रह्मोस मिसाइल है। अब तो हमारे पास अलग-अलग तरह की मिसाइल्स भी आ गई हैं और MTCR regime भी हम इसलिए बहुत अच्छे से फॉलो कर रहे हैं। Last but not the least की बात करें हम न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप की, परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह की, तो इस समूह की अगर हम बात करें तो भारत हमेशा से इसका मेंबर बनने की चाह रखता रह रहा है और आगे भी रखते रखेगा, जिसका कारण ये है कि NSG में अगर आप मेंबर बनते हैं तो आपको नई तकनीक मिल जाएगी और जो परमाणु संपन्न देश हैं उनके पास से जो अत्याधुनिक हथियार, अत्याधुनिक मशीनें हैं जिनका प्रयोग करके आप परमाणु एनर्जी को कंट्रोल कर सकते हैं और अपने सिविल यूज के लिए ला सकते हैं, उन टेक्नोलॉजीज के भी एक्सेस हो जाएगी, जिसके लिए भारत हमेशा प्रयासरत रहता है कि हम इस ग्रुप का सदस्य बन पाएं। 1974 में इस NSG ग्रुप को बनाया गया था, तब से भारत निरंतर कोशिश कर रहा है कि हम इस ग्रुप का मेंबर हो जाए। जब इस ग्रुप का निर्माण हुआ तब भारत के अगेंस्ट में ही हुआ था। दरअसल जब पहला पोखरण टेस्ट किया गया उन्नीस सौ चौहत्तर के सत्तर के दशक में, उसके बाद से काफ़ी देश डर गए थे कि ऐसा ना हो कि परमाणु परमाणु हथियारों के रखने की होड़ में कहीं कुछ ऐसा हो जाए कि पूरी दुनिया ही हम तबाह कर बैठे। तो इसी वजह से NSG का ग्रुप बनाया गया था। और ये क्या करता है, एक तरह से एक्सपोर्ट टेक्नोलॉजीज को कंट्रोल करने का काम करता है कि हम किसको बेच रहे हैं, कितना बेच रहे हैं, जितने भी न्यूक्लियर एलिमेंट्स होते हैं उनको कंट्रोल करने की बात ये करता है। तो 1974 में इसका इसका निर्माण किया गया था। ये देश कुछ हैं जो हमारे NSG ग्रुप के मेंबर्स हैं। तो दोस्तों आज के लिए हम इतना ही रखेंगे इस स्पेशल वीडियो में। हमने आज बात की NPT की, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी की, CTBT comprehensive test ban treaty की, MTCR की मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजाइम की बात की, और चौथा हमने बात किया NSG ग्रुप की, आपका न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप्स का। तो आज के लिए इतना ही, हम फिर आएंगे नए वीडियो के साथ, नई नई बातों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you, have a nice day.